नोईडा एमेटी स्कूल की गेट पर परिवार के साथ धर्णे पर बैटे प्रवीड कुमार एमेटी स्कूल के गाड की नौकरी करते हैं दरसल ये धर्णा प्रवीड स्कूल प्रशासन की खिलाब अपना ट्रांसफर करने को लेकर कर रही है प्रवीड ने बताया कि वह है नोईडा सेक्टर शम्मालिस इस दिर एमेटी स्कूल में बीते तीन साल से जॉब कर रही है कुछ दिन पहले ही उन्हें अचानक राजस्थान ट्रांसफर कर दिया गया प्रवीड का कहना है कि मेरे बच्चों का दाखला नोईडा में हो गया है मेरा परिवार यहां रहता है तो आखिर मैं इतनी दूर अचानक कैसे चला जाओ प्रवीड ने कहा कि स्कूल प्रसाशन से गुहार लगाने के बाद भी स्कूल प्रसाशन ट्रांसफर नहीं रोक रहा है जिसके बाद मजबूरी में उन्हें परिवार के साथ धन्ने पर बैटना पड़ा है कितने दिन से आप स्कूल में नहीं आ रहें डूटी करने के लिए तीन साल हो गई यहां पर इसके पहले में गॉलर कर चुका हूं तीन साल यानि की टोटल छे साल होने वाला है कोई गलती आपकी कैसी तरीके इसर कोई बताई नहीं रहा है साथ दिन के पैसे कट वाली है वो भी ठीक है उट बीस दिन से बैठा हुआ हूँ कहां पर रहते हो आप यहीं सदरपुर चलेरे में रहता हूँ है तो किरायां पर रहते हैं अपने मकान पर किरायांस पर रहते हैं अपके इसाथ यह विभार कर रहा है एक डिरेक्टर है सबसे ज्यादा परेशन कर रहा है न परेकों यह शूल के बाहर दन्ने पर बैठी हैं और जाएगगे बच्चों को लेकर यह पढ़ रहे हैं नहीं आगा व स्कूल भूल कर दने में पर बैठी जिने को लेकर के हैं दो एडियों को अपे तो जायेंगे इनको लेकर अब बताओ आप क्या कर रहा है था तीन साल होगी रहने वाले कहा कि है आप गवाली रेम पीगे अपने इस पाथ अब कहा जाएंगे अब बताओ, यहां पर इनका एड़ीशन हो चुका है, अब कहा जाएं इनको लेके